बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जावेद और आप देख रहे हैं Skill Master. फ्रेंड्स, परसों मैंने एक वीडियो अपलोड की NTDC Interview assistant lineman, तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ने आ, उसे पसंद किया और रिक्वेस्ट की कि आप जो है मज़ीद वीडियो अपलोड करें जितने भी कैडर हैं। तो आज की वीडियो मेरी तमाम दोस्तों के लिए है जिन्होंने NTDC का टेस्ट दिया है, ठीक है। इंटरव्यू के लिए बहुत ही अहम सवाल है। जितने भी बी पी एस सिक्स से लेकर बी पी एस नाइन तक जितने भी कैडर हैं तो ये वीडियो वॉच करें, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है NTDC के रिलेटेड है, ठीक है, ताकि आपको डिपार्टमेंट के मुतालिक कुछ इन, कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो मौजूद हो। तो आपने देखना है, कोई सी अगर मतलब आपको कहीं गलती नज़र आए तो आपने कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना है, लेकिन इंशाल्लाह इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को ऑल पे रख लें ताकि हर नए आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप इस किस्म की जितनी भी इंफॉर्मेशन हो NTDC के रिलेटेड उससे आप आगाह रहें। फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, NTDCL stand for, ठीक है, आपको इसका एब्रीविएशन भी आना चाहिए। कुछ दोस्तों को तकरीबन ऑल फ्रेंड्स को पता होगा, लेकिन फिर भी मैंने कहा चलो कुछ दोस्तों को शायद पता भी ना हो। National Transmission and Dispatch Company Limited, ठीक है। इसी तरह वापडा का भी आपको <laughs> एब्रीविएशन आना चाहिए, ठीक है। Water and Power Development Authority, इसको भी याद रखें, अहम सवाल है। क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत ही अहम सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है, इसको याद रखें। National Transmission and Dispatch Company founded in, ये जो NTDC थी ये कब बनी, तो इसका साल याद रखें, ये उन्नीस सौ अठानवे में कायम हुई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखें friends, National Transmission and Dispatch Company is power transmission company manage by the, इसको यानी इस कंपनी को NTDC को मैनेज कौन सी मिनिस्ट्री करती है, तो Ministry of Energy of Pakistan, ठीक है, ये अहम सवाल है, इसको याद रखें। क्वेश्चन नंबर फाइव देखें friends, National Transmission and Dispatch Company headquarter is in, इनका जो NTDC का हेडक्वार्टर है वो कहाँ है, वो लाहौर पंजाब पाकिस्तान में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें फ्रेंड्स, बहुत ही अहम सवाल है, very important question friends. When National Transmission and Dispatch Company was separated from Water and Power Development Authority, यानी कि ये पूछा जा रहा है कि ये NTDC जो है वो वापडा से कब जुदा हुई या अलहदा हुई। तो फ्रेंड्स, इस बात का तो आपको इल्म हो चुका है कि ये NTDC जो है पहले वापडा का ही हिस्सा थी, ठीक है, उन्नीस सौ अठानवे तक।
उन्नीस सौ अठानवे को ये जो है एक अलग अलग जो है एक कंपनी की शक्ल इसको दी गई। इसको याद रखें। ऑलरेडी इससे पहले भी बता चुका हूँ कि इसका जो मुनज़्ज़म करदा साल है वो उन्नीस सौ अठानवे है, ठीक है। तो ये वापडा से उन्नीस सौ अठानवे में ही अलहदा हुई। क्वेश्चन नंबर सेवन देखें friends, the company NTDC operates how many 500 kV grid stations? पूछा ये जा रहा है कि NTDC 500 केवी वाले कितने ग्रिड स्टेशन को ऑपरेट कर रही है, तो 14, ठीक है, इसको याद रखें, 14 ग्रिड स्टेशन जो कि 500 केवी वाले हैं उनको ऑपरेट्स कर रही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखें friends, the company NTDC operates how many two hundred twenty KV grid station? तो 220 केवी ग्रिड स्टेशन कितने हैं जिनको NTDC जो है वो ऑपरेट कर रही है, ये 43 हैं, ठीक है, इनको भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर नाइन देखें friends, When was NTDC started its commercial operation? NTDC ने अपना कमर्शियल ऑपरेशन कब से स्टार्ट किया था? तो ये फर्स्ट मार्च 1999 से, ठीक है, इसको याद रखें इस डेट को। क्वेश्चन नंबर टेन देखें friends, Is National Transmission and Dispatch Company Pakistani government owned power transmission company? National Transmission और डिस्पैच कंपनी पाकिस्तानी हुकूमत की मलकियती पावर ट्रांसमिशन कंपनी है, तो हाँ, ठीक है ना, ये दुरुस्त जवाब है, यानी पाकिस्तानी गवर्नमेंट इसको खुद ही ऑन कर रही है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर अलेवन देखें, Who is the current chairman of NTDC? तो फ्रेंड्स नवीद इस्माइल जो है वो करंटली NTDC के चेयरमैन हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह देखें friends, Who is the secretary of NTDC company? NTDC की कंपनी के सेक्रेटरी कौन है? अजहर सलीम, ठीक है, इसको भी याद रखें। क्वेश्चन नंबर हमारे पास थर्टीन है, Who is the current energy minister of Pakistan? तो फ्रेंड्स ये हमेशा याद रखें कि जहाँ पावर डिवीज़न है तो NTDC जो है ये पावर डिवीज़न के ही अंडर आती है, ठीक है ना। तो कभी कभी यहाँ आ जाता है कि पेट्रोलियम डिवीज़न, ठीक है, या एनर्जी ऑफ पेट्रोलियम, तो वहाँ मुसद्दिक मलिक जो है वो करंटली मिनिस्टर हैं, फेडरल मिनिस्टर, ठीक है। तो अवैस लगारी जो हैं ये करंटली जो है फेडरल मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है पावर डिवीज़न के, ठीक है। ये भी याद रखें कि इनका ताल्लुक जो है वो डेरा गाजी खान से है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखें फ्रेंड्स, अवैस लगारी assumed office on, Awais लगारी ने अपना अहदा जो है वो कब संभाला, किस डेट को, जो कि पावर डिवीज़न मिनिस्टर हैं, वो 18 मार्च 2024 को ही उन्होंने जो है अहदा संभाला मिनिस्ट्री ऑफ पावर डिवीज़न का। क्वेश्चन नंबर 15 देखें friends, Who is the current energy minister of Pakistan? ठीक फ्रेंड्स, अगर पेट्रोलियम डिवीज़न का मिनिस्टर पूछा जाए तो वो फेडरल मिनिस्टर होंगे मुसद्दिक मलिक, ठीक है ना, ये याद रखें। अगर क्वेश्चन इस नौइयत का हो energy minister of Pakistan power division, तो अवैस लगारी साहब दुरुस्त जवाब होगा। अगर क्वेश्चन इस जा हो, इस किस्म का हो कि current energy minister of Pakistan petroleum division, तो मुसद्दिक मलिक इसका जवाब दुरुस्त होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखें friends, what is the primary function of National Transmission Dispatch Company? Primary function जो है वो National Transmission and Dispatch Company का पावर ट्रांसमिशन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखें friends, what is the name of the transmission system which operated by NTDC? ठीक है, उस ट्रांसमिशन सिस्टम का नाम क्या है जिसे NTDC जो है वो ऑपरेट करती है? नेशनल ग्रिड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह देखें friends, what is the name of the software use by NTDC for grid management? Grid management के लिए जो NTDC सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करती है उसका नाम क्या है? उसको ईएमएस कहते हैं, ठीक है, एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम, इसको भी याद रखें, अहम सवाल है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखें friends, what is the unit of electrical power? Watt, ठीक है, अहम सवाल है, job related. Question number twenty और इस वीडियो को आखिरी क्वेश्चन देखें friends, which type of circuit is use to substations? Substation में कौन से सर्किट जो है वो इस्तेमाल होते हैं? पैरेलल सर्किट्स, ठीक है, तो ये सर्किट जो हैं ये सबस्टेशंस में इस्तेमाल होते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि मेरी छोटी सी काविश आप दोस्तों को पसंद आई होगी। ये आपके लिए एक एक क्वेश्चन को आ, मतलब कलेक्ट किया है ताकि आपकी इंटरव्यू की प्रिपरेशन जो है वो बेहतर हो सके। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, अच्छा सा कमेंट्स कर दें तो हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी। आपको वीडियो कैसी लगी आपने ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।